जहां एक तरफ रक्षा बंदन के परव की खुशियां प्रदेश में धुमधाम से मनाई जा रही हैं, वहीं एक सड़क हादेसे में गहल हुए एक बहन ने अपनी भाई को खो दिया। करनाल ब्रामण माजरा गाउं के पास हादेसे में घायल युवक की रक्षा बंदन के दिन मौत हो गई, जिसके बाद मृतक की घर में मातम का माहल बना हुआ है। मृतक के परेजनों की माने तो उसकी एक बहन है जो आज इससे राखी बंदवाने यहां पहुच रही थी, लेकिन उससे पहले ही उसी युवक की मौत हो गई, जिसका पुलिस पोस्ट मोटम करवा रही है। जिसके बाद में पूरा हुआ है। सब्सक्राइब करेगा तो फिर मरेगा हो फुली के लवे मुली में बज़ेगा जहां सब्सक्राइब वह करें जिए लेपिष्य तक लगेगी च्राइब करता था रहते हम पैंट का मुंत करता था आपका नाम मिंदर यह मेरा नाम उट्सक्राइब जो दूसरे है ओभी कला बैन का और करना चादी शुदगे और फिर साती दी प्रसोदी जेस पता लग गया है अब एक सब्सक्राइब कर रहे हैं और इन का बारा तारी को एक लिए तो सड़क भी बता रहे हैं काफी खराब है मामला बारह अगस्त का बता जा रहा है जहां निगदू जाते समय युवक की बाइक ब्रहमन माजरा के पास एक गड़े में जा गरी इस दोरान बाइक पर युवक का चचेरवाई भी इस हादिसे में घायल हो गया जिसका अभी भी इलाज जारी है पुलिस कर्मियों ने युवक का पोस्ट मोटम करवा परेजनों को सौप दिया है और मामले की कारवाई कर रही है वहीं राखी के तेवहार पर भाई की मौत के बाद मातम पत्रा है भाई को राखी बांधने के लिए बेहन ने शहाबाद से आना था लेकिन उसकी मौत की खबर ने सब को जगजोर कर रख दिया है करनाल से विकास मेहला पंजाब के सिड़ी टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद